दोस्तों, jio financial service की बात करें, स्टॉक के अंदर आज हमने कुछ गिरावट देखी है। बाजार में तो काफ़ी अच्छी तेजी थी, लेकिन jio financial service में आज गिरावट हुई। उसके पीछे वजह है बड़े फंड हाउस ने आज जम के प्रॉफिट बुकिंग की है। तो इन डील के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे कि कौन से बड़े फंड हाउस ने यहाँ पे बिकवाली की है और क्या आगे आने वाले समय तेज़ी बनने वाली है या फिर स्टॉक अब थोड़ा सा और नीचे आएगा। वैसे आगे का लॉन्ग टर्म नज़रिया क्या है स्टॉक का, क्या इस समय लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर लेना चाहिए स्टॉक को या फिर अभी हमें वेट करना चाहिए। तो यहाँ पे बहुत सारी बातें जिसको समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। jfsl का शेयर जो रिलायंस शेयर होल्डर को बोनस के रूप में दिया गया, लेकिन बिजनेस बहुत ज़बरदस्त है और जिस तरह से कंपनी की एनुअल जनरल मीटिंग में जो अनाउंसमेंट हुई है उसका इशारा है कि स्टॉक आने वाले समय एक बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है। इसकी पेयर कंपनियों की जो प्राइस है वो 2000 से ऊपर है, तो क्या आने वाले समय ये भी 2000 हो सकता है, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले jio financial service के कारोबार की बात करें, स्टॉक की शुरुआत 256 पर हुई, यानी देख सकते कि शुरुआत पॉजिटिव हुई क्योंकि क्लोजिंग फ्राइडे की 253 के आसपास थी, तो शुरुआत तो अच्छी हुई। 257 का हाई भी बना इंट्राडे में, लेकिन जो लो है वो 250 का है और क्लोजिंग भी अंत में 250 पर ही नीचे की तरफ रही, यानी बाजार क्लोज होने के समय इसमें माहौल दबाव का बना और 1.24% की गिरावट के साथ में इसने क्लोजिंग दी है। वॉल्यूम आज थोड़ा सा कम था, पिछले एक महीने पहले इसका 9 करोड़ का वॉल्यूम था, 8 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 10 करोड़ का वॉल्यूम था, 6 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और फ्राइडे को 4 करोड़ का वॉल्यूम था, 2 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी, आज 3 करोड़ का वॉल्यूम है। और इसके पीछे वजह यही है कि फ़िलहाल इसमें बड़ी खरीदारी अभी फ़िलहाल नहीं हो रही है, लोग वेट एंड वॉच कर रहे हैं। 202 इसका 52 वीक का लो है और 266 52 वीक का हाई है। तो ये तो आपको पता ही होगा कि जब इसकी लिस्टिंग हुई तो 262 के आसपास हुई, उसके बाद इसमें ज़बरदस्त गिरावट शुरू हुई और स्टॉक गिरते हुए 202 तक आ गया, लेकिन फिर निचले लेवल से इसमें रिकवरी शुरू हुई। बड़े फंड हाउस ने जिस तरह से इसमें खरीदारी शुरू की, इसने 266 का हाई बना दिया। तो आपने ये भी देखा होगा कि इसको जब इंडेक्स से बाहर किया गया तो कुछ बड़े इंडेक्स बेस जो इन्वेस्टर है, जो म्यूचुअल फंड्स वगैरह है या फिर जो फॉरेन इन्वेस्टर है, उनको यहाँ से अपनी होल्डिंग को ट्रिम करना पड़ा। उसके पीछे वजह यह है कि उनको रिलायंस के शेयर के रूप में, ये बोनस के रूप में शेयर दिए गए थे और उनको यहाँ से निकलना जरूरी था क्योंकि अब इंडेक्स बेस ये शेयर नहीं रह गया। इसकी वजह से उन्होंने यहाँ से कुछ अपनी होल्डिंग ट्रिम की, लेकिन दूसरे कुछ बड़े फंड हाउस ने अच्छी खरीदारी भी की है।
अब यहाँ पे अगर हम इसकी परफॉर्मेंस को देखें, चार सितंबर को स्टॉक 253 के आसपास था, 3.4 परसेंट की यहाँ पे तेज़ी बनी थी। पाँच सितंबर को स्टॉक की क्लोजिंग 255 के आसपास रही, पॉइंट सिक्स परसेंट की तेज़ी बनी। लेकिन छः सितंबर को स्टॉक फिर से 252 के आसपास आया, पॉइंट नाइन परसेंट की गिरावट के साथ में। और सात सितंबर की बात करें स्टॉक की क्लोजिंग 251 पर रही, जहाँ पे पॉइंट फोर परसेंट की गिरावट हुई। लेकिन आठ सितंबर को स्टॉक फिर से 253 के आसपास आया, पॉइंट सिक्स परसेंट की तेज़ी के साथ। लेकिन आज स्टॉक 250 पर आया। तो ये आप देख सकते हो कि पिछले छः ट्रेडिंग सेशन के बाद आज हमने इसको 250 के आसपास देखा है, तो कुछ वीकनेस तो ज़रूर है। और अभी यहाँ पे देखो कि जिस तरह से ये बड़ी बिकवाली हो रही है, थोड़ा स्टॉक और नीचे आ सकता है। लेकिन क्या jio financial service का शेयर हमें लॉन्ग टर्म नज़रिए के हिसाब से इसमें निवेश के बारे में सोचना चाहिए? तो यहाँ पे इस आर्टिकल में देखें तो आपको ये समझ में आएगा कि क्या ये लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड के जैसा स्टॉक है। तो jio financial service जो आप देखें तो अपनी रिलायंस कंपनी से डीमर्जर होकर अलग से एक कंपनी बनी है और इसका विज़न है आने वाले समय फाइनेंशियल सेक्टर में एक नया रिवॉल्यूशन लाना। पुराने जो ट्रेडिशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उसकी जगह पे अब एक नई शुरुआत होगी। यह एक बहुत दमदार प्लेयर के रूप में बाजार में उभरा है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि jio financial service की बात करें, यह कंपनी जियो पेमेंट बैंक की सर्विस प्रोवाइड कर रही है, जो बैंकिंग सर्विस एक तरह से होगी। आप समझ सकते हो ये एन बी एफ सी का इसको सर्टिफिकेट हासिल है, लेकिन ये पेमेंट बैंक के तरीके से आप ट्रेज जो है आपको सर्विस देती हुई दिखाई देगी। इसके अलावा jio financial service बड़ी फिनटेक कंपनियों के साथ में पार्टनरशिप करी है, जिससे एक तरह से स्टार्टअप सर्विस प्रोवाइड करने का काम कंपनी करने की सोच रही है इस समय। jio financial service के लिए जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है इसका टेलीकॉम सेक्टर और रिलायंस रिटेल जो बिजनेस है, उसकी वजह से इसके पास एक बहुत बड़ा मजदूर कस्टमर, बहुत बड़ा कस्टमर बेस है, जिसका इसको फ़ायदा मिल सकता है, जिससे आप देखें तो ये तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ा सकते हैं। इनके पास मिलियंस ऑफ इस समय जियो के कस्टमर्स है जो इनके साथ में इस समय एक्टिव है। तो कंपनी डिजिटल बैंकिंग और फिनटेक सॉल्यूशन में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ सकती है और इनके पास जो इनका रिकॉर्ड है, ट्रैक रिकॉर्ड, वो भी काफ़ी शानदार है। वैसे डीमर्जर के बाद इस स्टॉक ने काफ़ी हाइप क्रिएट किया था, लेकिन अब यहाँ पे जो नए इन्वेस्टर है उनको थोड़ा वेट करना चाहिए। आगे आने वाले समय में कंपनी की क्या रणनीति है उसको देख के निवेश के बारे में सोच सकते हैं। कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस आने वाले समय में इसके शेयर प्राइस के ऊपर असर डालेगी। जैसे आप देखें तो कंपनी का रिवेन्यू ग्रोथ और प्रॉफिटेबिलिटी कैसी रहती है उसके हिसाब से इसकी प्राइस बढ़ती हुई आपको दिखाई देगी। साथ में जो सेकंड रीजन होगा वो मार्केट सेंटीमेंट का होगा। मार्केट सेंटीमेंट कैसा रहता है आप देख दो कि उसके हिसाब से इसकी शेयर प्राइस डिपेंड करेगी आने वाले समय में। और दूसरी तरफ आप देखें तो कॉम्पिटिटिव लैंडस्केप है, तो यहाँ पे देखिए ऑलरेडी बाज़ार में बहुत सारे स्टाब्लिश बड़े इन्वेस्ट जो मार्केट लीडर है, जिसमें बजाज ग्रुप भी है, उनके साथ में इनको कंपटीशन करना है तो कुछ इनको हट के करना होगा कस्टमर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए। वैसे इन्होंने, इनके पास वो अनुभव है, इन्होंने पहले जियो टेलीकॉम में भी ये किया है और अच्छी तरह से अपने कस्टमर खींचे और दूसरों के। फोर्थ जो रीज़न रहेगा वो इकोनॉमिक कंडीशन है। इस समय जीडीपी ग्रोथ देखे, इंटरेस्ट रेट है, उसका असर भी देखने को मिलेगा। आने वाले समय में किस तरह से स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस देखने को मिलती है उसके हिसाब से इसकी शेयर प्राइस डिसाइड हो सकती है।
इसके अलावा रेगुलेटरी चेंजेस का भी असर देखने को मिलेगा। क्या सरकार की तरफ से कुछ फेवरेबल पॉलिसी लाई जाती है जिसका असर सीधा पॉजिटिव हो सकता है, और कुछ पॉलिसी में बदलाव होता है तो उसका असर निगेटिव भी हो सकता है, इसका भी आपको खास ध्यान रखना है। इसके अलावा जो सिक्स रीजन है वो ग्लोबल ट्रेंड है। आगे आने वाले समय में क्या नजरिया रहता है ग्लोबल ट्रेंड का, कंज्यूमर बिहेवियर किस तरह से रहता है, उसका असर भी देखने को मिल सकता है। जैसे कि आपको पता हो कंपनी, आप देखें तो ये एक तरह से नॉन एन बी एफ सी है, बैंकिंग तरह की सेवा प्रोवाइड करेगी कंपनी, साथ में इंश्योरेंस सेगमेंट में भी तेज़ी से आगे बढ़ने वाली है। तो आप समझ सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है इसके अंदर। और जिस तरह से कंपनी की तरफ से यहाँ पे एक मजबूत टीम लाई जा रही है, के वी कामत को काम ये बागडोर सौंपी है, तो ये तो समझ में आ ही रहा है कि आने वाले समय एग्रेसिव तरीके से इसकी मार्केटिंग होगी और ये कंपनी कमाल कर सकती है और इसकी प्राइस डेफिनेटली बढ़ सकती है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए तो काफ़ी अच्छा मौका है, खरीदारी समय आप कर सकते हैं। वैसे यहाँ पे देखो इसका जो निगेटिव पॉइंट है कि 2020 से लगातार इनका रिवेन्यू कम हुआ है। वैसे 2019 में तो इनका निगेटिव था रिवेन्यू 105 करोड़ रुपीज़ के आसपास, लेकिन 2020 में 349 करोड़ के आसपास था, जो लगातार कम होते हुए 2023 में 41 करोड़ के आसपास है। ये भी आपको खास ध्यान रखना है, कंपनी का रिवेन्यू कम हुआ है। इसके अलावा कंपनी के नेट प्रॉफिट में भी कमी आई है। 2019 में कंपनी को 401 करोड़ का लॉस था, लेकिन 2020 में कंपनी को 229 करोड़ का प्रॉफिट था, वो 2023 में घट के 2 डिजिट में आया, 31 करोड़ के आसपास आया। तो आने वाले समय में अगर ये आंकड़े सुधरेंगे तो यहाँ पे एक तेज़ी से प्राइस बढ़ती हुई दिखाई देगी। वैसे देखते हो कि टेक्निकल इंडिकेटर्स तो बिल्कुल बुलिश बने हुए हैं, स्ट्रॉन्ग बाय की कॉल दे रहे हैं, यानी अभी भी तेज़ी की संभावना बनी हुई है। इसके अलावा जो समरी है वो भी बाय की कॉल दे रही है। तो फिलहाल जो टेक्निकल लेवल के हिसाब से देखें तो इसमें खरीदारी बनती है, लेकिन अगर फंडामेंटली देखें तो थोड़ा वेट कर सकते हैं। परंतु लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए तो बहुत अच्छा मौका है, इसमें आप खरीदारी करेंगे, ये आने वाले समय आपको मालामाल कर सकता है। चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ। तो सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर two hundred fifty six point four zero की प्राइस से one lakh ninety nine thousand शेयरों की खरीदारी हुई। उसके बाद दस बजकर इक्कीस मिनट पर two hundred fifty two point seven five की प्राइस से four lakh thirty nine thousand शेयरों की एक बिकवाली हुई। फिर बारह बजकर चौबीस मिनट पर two hundred fifty two point zero five की प्राइस से three lakh twenty four thousand शेयरों की फिर से प्रॉफिट बुकिंग हुई। फिर बारह बजकर तिरपन मिनट पर two hundred fifty one point three zero की प्राइस से वन लाख सिक्स थाउजेंड शेयरों की एक प्रॉफिट बुकिंग और हुई। फिर एक बजकर चौवालीस मिनट पर two hundred fifty one point four zero की प्राइस से one lakh twenty six thousand शेयरों की बिकवाली हुई। फिर एक बजकर पैंतालीस मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी वन की प्राइस से one lakh sixty five thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। फिर दो बजकर सैंतीस मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी वन की प्राइस से वन लाख फोर्टीन थाउजेंड शेयरों की एक प्रॉफिट बुकिंग और हुई। फिर दो बजकर पचास मिनट पर two hundred fifty point eight zero की प्राइस से one lakh thirty nine thousand शेयरों की बिकवाली हुई। फिर दो बजकर इक्यावन मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी की प्राइस से three lakh fifty two thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली और हुई। उसके बाद दो बजकर चौपन मिनट पर two hundred fifty point zero five की प्राइस से one lakh thirty nine thousand शेयरों की खरीदारी हुई। तो उसके बाद तीन बजकर पंद्रह मिनट पर two hundred fifty point zero five की प्राइस से one lakh fifty nine thousand शेयरों की फिर से एक बिकवाली हुई। और तीन बजकर अट्ठाईस मिनट पर बाजार क्लोज होने के समय टू हंड्रेड फिफ्टी की प्राइस से One lakh thirty two thousand शेयरों की खरीदारी हुई। तो खरीदारी तो हुई है, कुछ बड़े फंड हाउस ने खरीदारी जरूर की है, लेकिन बिकवाली बहुत ज़्यादा, किसी बड़े फंड हाउस ने ज़बरदस्त बिकवाली की है और इसी वजह से शेयर की प्राइस नीचे आई है। लेकिन अगर आप देखें लॉन्ग टर्म का नजरिया तो ये स्टॉक बहुत अच्छा है, आने वाले समय आपको ये मालामाल कर सकता है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इस समय खरीदारी आप इसमें कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से गाड़ी ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जो कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.